पावर में लगभग दो परसेंट का गिरावट आज के दिन देखने मिला। स्टॉक ने क्लोज किया सिक्सटीन रुपीज़ फोर्टी पैसे के पास। लगभग प्रीवियसली स्टॉक हम लोग को एक रेंज में ट्रेड करते हुए दिख रहा था, जो कि स्टॉक का रेंज था ये, और फाइनली हम लोग को फिफ्टीन रुपीज़ के ऊपर से ब्रेकआउट देखने मिला। अभी स्टॉक ऊपर के लेवल पर सस्टेन कर रहा है। तो क्या जेपी पावर हम लोग को फ्यूचर में एक अच्छा खासा टारगेट दिखा सकता है? बात करते हैं इस वीडियो में। स्टॉक ने एक अच्छा खासा हम लोग को लगभग दो तीन महीने स्टॉक इस रेंज में टाइम स्पेंड किया, उसके बाद ब्रेकआउट दिया। तो मे बी स्टॉक को ऊपर के लेवल पे सस्टेन करना चाहिए, लेकिन अगर गलती भी स्टॉक फिफ्टीन रुपीज़ के नीचे आता है तो फिर से हम लोग को स्टॉक इस रेंज में ट्रेड करते हुए दिख सकता है और इवन स्टॉक में ट्वेल्व रुपीज़ के नीचे गिरावट देखने मिल सकता है, जो कि ऑलमोस्ट स्टॉक नीचे की तरफ टेन रुपीज़ का लेवल फिर से टच करते हुए देख सकता है। तो किसी ने इन्वेस्ट कर रखा है, आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए जो कि अराउंड फिफ्टीन रुपीज़ के पास होना चाहिए, क्योंकि स्टॉक अगर जिस हिसाब से ऊपर की तरफ हम लोग को ब्रेकआउट दिखाया, स्टॉक को फिफ्टीन रुपीज़ के ऊपर ही ट्रेड करना चाहिए। अगर फिफ्टीन रुपीज़ के नीचे निकलता है तो स्टॉक थोड़ा नेगेटिव हो जाएगा। ऊपर की तरफ स्टॉक में टारगेट क्या देखने मिल सकता है वो बात करते हैं। लगभग हम लोग को एटीन रुपीज़ के पास से स्टॉक से रिजेक्शन देखने मिल रहा है। तो जेपी पावर जब भी अठारह रुपये के ऊपर अब दूसरी बार निकलता है तो शॉर्ट टर्म के हिसाब से हम लोग का टारगेट हो जाएगा स्टॉक में, जो कि ट्वेंटी फाइव रुपीज़ तक का होगा जेपी पावर में, और इवन लॉन्ग टर्म में स्टॉक हम लोग को फिफ्टी रुपीज़ तक का भी लेवल दिखा सकता है। तो किसी ने इन्वेस्ट किया, स्टॉक को होल्ड करेगा, लेकिन स्टॉप लॉस लगाएगा जो कि फिफ्टीन रुपीज़ के पास होगा। और कोई फ्रेश बाइंग करना चाहता है स्टॉक में तो थोड़ा एक रुपये गिरावट देखने मिलेगा, तो आप लोग और क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं, या फिर एक ब्रेकआउट का वेट करेंगे जो कि अठारह रुपये का होगा, क्योंकि अठारह रुपये के ऊपर स्टॉक फिर से हम लोग को एक हायर हाई टाइप का मोमेंटम बनाते हुए देख सकता है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।